पाइसन अनुपात या पाइसन निष्पत्ति क्या होती है? क्लास 11th physics chapter 9, ये छठा भाग है। पाइसन अनुपात या Poisson's ratio क्या होता है, इसको पहले हम थोड़ा सा समझ लेते हैं कि जब भी हम किसी वस्तु पर तनाव बल लगाते हैं तो मान लीजिए ये एक दृढ़ आधार से कसी हुई कोई बेलनाकार वस्तु है और अगर हम उस पर एक क्या करते हैं, सपोज हम उस पर एक तनाव बल लगाते हैं इस तरीके से, ठीक है, तो क्या होगा, उसके आ, उसकी लंबाई में क्या होगी, वृद्धि होगी, है ना, क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, इस तरीके से तनाव बल लगाते हैं तो तनाव बल लगाने से क्या होगा, उसकी लंबाई में वृद्धि होगी, और लंबाई में जब वृद्धि होगी उसी समय क्या हो रहा होगा, उसके अनुप्रस्थ परिच्छेद में कमी हो रही होगी। मतलब तार लंबा तो हो रहा होगा परंतु साथ साथ वो उसकी मोटाई भी कम हो रही होगी। तो जो लंबाई में वृद्धि हुई उसके कारण जो विकृति आती है उसको हम कहते हैं अनुदैर्ध्य विकृति। तो ये जो लंबाई में वृद्धि वाली विकृति है अनुदैर्ध्य विकृति है। और जो अनुप्रस्थ परिच्छेद में कमी हुई या मोटाई में कमी हुई तो उसकी विकृति को हम कहते हैं अनुप्रस्थ विकृति, ठीक है ना। तो ये आप इन बातों का मतलब समझ लीजिए कि जो अनु अनुदैर्ध्य विकृति है वो लंबाई में वृद्धि से आई है और जो अनुप्रस्थ विकृति है वो मोटाई में कमी से आई है, जब हम इस पर तनाव बल लगाकर इसकी लंबाई को बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अब इस चित्र को भी थोड़ा समझ लेते हैं कि एक बेलन के जो हमने एक सिरे को दृढ़ आधार से बांध दिया या कस दिया और चित्र अनुसार मतलब हमने क्या किया, उसके अनुप्रस्थ परिच्छेद की, जो उसका अनुप्रस्थ परिच्छेद है उसकी लंबवत दिशा में एक बल लगाया, ठीक है, और बल लगा के उसको तानने की कोशिश की, है ना। तो क्या होगा, उसकी जो लंबाई थी वो कैपिटल एल से बढ़कर एल प्लस डेल्टा एल हो गई और उसका जो व्यास था वो डी से घटकर, कैपिटल डी से घटकर capital D minus small D हो गया, मतलब व्यास में उसके कमी हो गई और लंबाई में उसके वृद्धि हो गई, ठीक है। अब यहाँ हमने हम समझ गए कि लंबाई में वृद्धि से कौन सी विकृति आई है, अनुदैर्ध्य विकृति आई है। तो अनुदैर्ध्य विकृति कितनी हुई, तो हम जानते हैं कि विकृति क्या होती है, लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई। तो लंबाई में परिवर्तन कितना हुआ, डेल्टा एल, प्रारंभिक लंबाई कितनी है, कैपिटल एल। तो ये लंबाई में परिवर्तन डेल्टा एल और प्रारंभिक लंबाई कैपिटल एल का अनुपात हो गया अनुदैर्ध्य विकृति, ठीक है। अब अनुप्रस्थ विकृति ले लेते हैं। तो अनुप्रस्थ विकृति में क्या हुआ कि व्यास में कितनी कमी हुई, तो व्यास में कमी हुई डी, है ना, और कमी के लिए माइनस लगा दिया, और प्रारंभिक व्यास कितना था, तो कैपिटल डी था, तो ये minus D upon capital D हो गया। क्लियर हुआ, दोनों विकृति हो गई क्लियर। अब अब हमें यह देखना है कि जो Poisson's ratio है या पाइसन अनुपात है वो क्या होता है, पाइसन निष्पत्ति क्या होती है। तो इसको ऊपर यहाँ देखिए, इसको यहाँ समझिएगा कि प्रत्यास्थता की सीमा के अंतर्गत, मतलब वही प्रत्यास्थता की सीमा के अंतर्गत, मतलब आप समझ रहे हैं वो जो अनुपातिक सीमा है उसके अंतर्गत, प्रत्यास्थता की सीमा हम बड़े संदर्भों में ले लेते हैं, पर हमें यह कहना चाहिए कि आनुपातिक सीमा में प्रत्यास्थता की सीमा के अंतर्गत, ठीक है, किसी भी वस्तु में जो उत्पन्न अनुप्रस्थ विकृति है वो और अनुदैर्ध्य विकृति का जो अनुपात होता है उसको पाइसन निष्पत्ति कहते हैं। मतलब अनुप्रस्थ विकृति और अनुदैर्ध्य विकृति का जो अनुपात होता है उसको हम पाइसन निष्पत्ति कहते हैं। मतलब वो यूं कहें कि अनुप्रस्थ परिच्छेद का जो अनुप्रस्थ परिच्छेद में जो कमी हुई है उसके रेशो में जो आ, जो अनुदैर्ध्य लंबाई है उसका जो रेशो है उसको हम कहेंगे पाइसन निष्पत्ति। तो हम पाइसन निष्पत्ति को या पाइसन अनुपात को कहेंगे अनुप्रस्थ विकृति बटे अनुदैर्ध्य विकृति। तो ऐसे में अनुप्रस्थ विकृति को आप यहाँ से लिख लें और अनुदैर्ध्य विकृति को यहाँ से उसकी वैल्यू डाल सकते हैं हम, तो फिर ये पाइसन अनुपात हमारा हो जाएगा। देखिए अनुप्रस्थ विकृति की जगह हुआ minus D upon capital D और अनुदैर्ध्य विकृति की जगह हो गया del L upon capital L, और ये क्या हुआ माइनस डी के साथ ये कैपिटल एल ऊपर चला गया और कैपिटल डी के साथ डेल्टा एल नीचे रह गया। तो ये वैल्यू आई है minus D capital L upon delta L into capital D. और यहाँ जो ये हम देख रहे हैं कि ऋण चिन्ह ये बता रहा है कि लंबाई और व्यास में एक दूसरे के विपरीत परिवर्तन हो रहा है, ये माइनस चिन्ह ये बात बता रहा है। अब बहुत महत्वपूर्ण बात मैं बताने जा रहा हूं कि चूंकि ये विकृति बटे विकृति है, ठीक है, तो विकृति तो वैसे ही विमाहीन मात्रकहीन होती है, तो फिर ये जो Poisson's ratio है ये क्या हो जाएगा, मात्रकहीन भी हो जाएगा और विमाहीन भी हो जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो ऑब्जेक्टिव की दृष्टि से होती है वो ये है कि इसका जो सैद्धांतिक मान है वो माइनस वन से ज़ीरो पॉइंट फाइव के बीच में है और व्यवहारिक मान जो है इसका ज़ीरो से ज़ीरो पॉइंट फाइव के बीच में होता है। धन्यवाद।